बांगलादेश में इस समय अराजकता फैली हुई है। बांगलादेश के वर्तमानिस्थिती पर प्रतिक्रियादी। योग गुरू ने कहा है कि बांगलादेश में हिंदूओं के उपर हमला हु रहा है और मंदिरों पर भी इसलामिक कट्टरवादी हमला कर रहे हैं। ये चिंता का विशह है। बांगलादेश में हिंदूओं पर किसी भी तरह की कुरूरता या त्याचार नहीं होना चाहिए। चाहे वहां व्यापार करने वाले हिंदू हो या वहां के हिंदू मंदिर हो या वहां रहने वाले भारतीर हो इसके लिए पुरे देश को एक जुट होना होगा। मुझे ये देख़र खुशी हो रही है कि पहली बार पूरा विपक्ष सरकार के साथ है और यही भारत की नीती होनी चाहिए। अन्यधाच इस तरह से इस्लामिक कटरपंथ दुनिया भर में फैल रहा है और जिस तरह से भारत के पडोस में दस्तक दी चुका है वहदेश के लिए खतर डाक हो सकता है। इसके अलावा उन्होंने क्या कुछ कहा सुनिए आप भी। बंगला देश में हमारे हिंदु भाईयों पर किसी भी प्रकार की कोई क्रूरता अत्याचार जुम ज्यात्यात्य ना हो। जो व्यापार कर रहे हैं या जो हमारे वहाँ पर हिंदु मंदिर हैं या हमारे भारतिये वहाँ पर जो नागरी करह रहे हैं उनके साथ किसी प्रकार की कोई नाइनसाफी ना हो इसके लिए पुरे तेश को एक जुट रहना होगा और पहली बार मुझे ये देख करके प्रसंदता हुई कि पूरा विपक्ष सरकार के साथ है और यही भारत की नीती होनी चाहिए नहीं जो जिस तरह से पुरे दुनिया में इस्लामिक कटरवाद बढ़ रहा है और वो भारत के पड़ोस में जिस तरह से उसने दस्तक दे दी है वह देश के लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है ये एक जुटता हमारी आगे भिलेनी चाहिए कोई यहाँ पर आरक्षन के नाम पर कोई चाती के नाम पर कोई अलग अलग प्रकार के मजबी उन्माद के नाम पर देश को जो बाटना चाहता है ये ठीक नहीं है इसलिए हमारी भारत की राजनी दी मुद्दो पर के लिए था उसमें चाती उसमें समिधान उसमें अरक्षन उसमें अलग अलग प्रकार के मजबी उनमाद, जातिय उनमाद, भाशाई उनमाद, तमाम तरह के प्रांतिय उनमाद, इन सब उनमादों से परे किवल विकास के आधार पर और 2047 तक भारत को विश्व की आर्थिक, सामरिक, सामजिक, आध्यात्मिक महाशक्ति हम कैसे बनाएं इस पर ये भी पुरा देश एक जुट हो करके आगे बढ़ेगा तब हम अपने पडोसियों के साथ में भी ताकत से खड़े हो पाएंगे और पुरी दुनिया के सामने भी भारत एक शक्ति सारी राष्ट की रूप में उभर पाएगा